JDU दफ्तर के पास अभी हम मौजूद हैं और जनता दल यूनाइटेड के राष्ट्रीय कार्यकारिणी की और राष्ट्र परिषद की बैठक राजधानी Patna में होनी है और उसको लेकर पूरी तरीके से तैयारियां जोरों पर है। राजधानी Patna को पूरे पोस्टर से पाट दिया गया है। तस्वीरें देखिए किस प्रकार से राजधानी Patna में जो पोस्टर्स हैं वो लगाए गए हैं। जनता दल यूनाइटेड के प्रदेश कार्यालय के बाहर तमाम तरह के पोस्टर्स लगाए गए हैं। साथ में लिखा गया है राष्ट्रीय परिषद, राष्ट्रीय कार्यकारिणी, राज्य कार्यकारिणी की बैठक जो है bihar दो तीन चार सितंबर को कर्पूरी सभागार में किया जाएगा और इसी को लेकर पूरा JDU का जो प्रदेश कार्यालय है वो पूरी तरीके से सजाया गया है। देखिए ये पोस्टर लगाया गया है, एक नया बैनर लगाया गया है। यहाँ जनता दल यूनाइटेड राष्ट्र परिषद की बैठक में आपका स्वागत है। साथ ही साथ दोनों तरफ जो है वो Nitish Kumar के फोटो जो है, बैनर जो है वो लगाया गया है गेट के बाहर। हालांकि इन सब के बीच जिस प्रकार से मुख्यमंत्री Nitish Kumar जो है प्रधानमंत्री के दावेदार होने वाले हैं और विपक्ष की तरफ से चेहरे होने वाले हैं, इन सभी कयासों के बीच अब JDU ने Nitish Kumar का चेहरा जो है वो कहा जाए कि एक तरीके से ऐलान कर दिया है, क्योंकि जो पोस्टर्स लगाए गए हैं जनता दल यूनाइटेड प्रदेश कार्यालय के बाहर वो अलग संदेश देता है, मन की नहीं काम की। ये मन की बात जो है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जो मन की बात करते हैं साफ तौर पर उसी पर ये निशाना है, मन की नहीं काम की। यानी कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जो है वो हर वक्त जो है बात करते हैं मन की बात, हर महीने वो लोगों से, जनता से बात करते हैं और मन की बात नहीं बल्कि जो इस पोस्टर में बताया जा रहा है ये है काम की बात। दूसरा जो पोस्टर है वो हम आपको दिखा रहे हैं, ये दूसरे पोस्टर की ओर हम बढ़ेंगे और दूसरा पोस्टर लगा है, आगाज हुआ है बदलाव होगा। ये दूसरा पोस्टर जनता दल यूनाइटेड कार्यालय के बाहर लगा हुआ है और इसमें लिखा हुआ है आगाज हुआ है बदलाव होगा। यह तस्वीर राजधानी Patna के पास जो जनता दल यूनाइटेड का कार्यालय है वहां लगाया गया है। यानी कि जो आगाज हुआ है तो बदलाव होगा। जिस प्रकार से कहा जाए कि ऐलान हुआ है, ये विपक्ष के तरफ से कहा जा रहा है कि भाजपा को पूरी तरीके से साफ करना है और उसी को लेकर जो ऐलान हुआ है उसका ये पोस्टर में बताया जा रहा है कि आगाज हुआ है बदलाव होगा। bihar में लगातार विपक्ष की जो पार्टियां हैं वो महंगाई जैसे मुद्दे को लेकर लगातार केंद्र सरकार पर हमलावर नजर आ रही है और उसी को लेकर जो है ये पोस्टर लगाया गया है कि आगाज हुआ है, बदलाव होगा। अब हम तीसरे पोस्टर की ओर बढ़ रहे हैं, जहां लगाया गया है nitish kumar की तस्वीर है और जुमला नहीं हकीकत। जिस प्रकार से जुमले की बात करें तो जुमला नहीं बल्कि हकीकत है, ये पोस्टर इस बात को बता रहा है। आज ही जनता दल यूनाइटेड के राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह ने इस बात को कहा कि केंद्र के जो गृह मंत्री हैं अमित शाह, वो कहते हैं जुमला चुनाव के वक्त बोला जाता है। Nitish kumar 17 साल मुख्यमंत्री रहे, वो उन्होंने जो कहा है वो किया है और जुमला नहीं हकीकत है। ये पोस्टर जो आप देख रहे हैं ये JDU कार्यालय के बाहर की तस्वीरें है और यहाँ इसके अब जो तस्वीरें हम दिखा रहे थे ये अब तक बाहर की तस्वीरें हैं। और देखिए रातों रात जो है वो ये पोस्टर दिन में बदले गए हैं। साथ ही साथ जो तस्वीरें और जो कहा जाए कि झंडा जो है वो पूरी तरीके से लगाया गया है। यहाँ देखिए ये JDU का पूरा झंडा यहाँ पर तैयार है, क्योंकि आ, कल से जो राष्ट्रीय परिषद की बैठक की शुरुआत होनी है उससे पहले ये झंडा भी तैयार है। ये जनता दल यूनाइटेड का जो है वो झंडा है और वो भी पूरी तरीके से बांस में लगाकर तैयार कर दिया गया है और इसको राजधानी Patna के अलग-अलग सड़कों पर भी लगाया जाएगा। देखिए ये जिस गेट के हम अंदर प्रवेश कर रहे हैं वहाँ क्या लिखा है, national council meeting Janata Dal United. और अब हम इस दरवाजे के अंदर से JDU में प्रवेश करेंगे और इसी कर्पूरी सभागार में जो है वो बैठक होगी। नेशनल काउंसिल की जो बैठक होनी है वो इसी कार्यालय के अंदर होगा। और अब जब हम पोस्टर की बात कर रहे हैं तो पहले पोस्टर पर चर्चा करेंगे। देखिए ये पोस्टर क्या आप दर्शा रहा है, प्रदेश में दिखा है देश में दिखेगा। ये साफ तौर पर कहा जा रहा है कि जो प्रदेश में दिखा है वो देश में भी दिखेगा। यानी कि मुख्यमंत्री Nitish Kumar 17 सालों तक मुख्यमंत्री रहे हैं और उसका उनका जो काम रहा है वो जनता ने देखा है bihar में। जिस प्रकार से हर घर नल का जल हो, मुख्यमंत्री Nitish Kumar कह रहे हैं कि ये हमारी प्रोजेक्ट है, ये केंद्र का नहीं, हमने हर घर नल का जल पहुंचाया है। साथ ही साथ बिजली, सभी जो गांव-गांव तक बिजली पहुंचाने की बात हो तो ये bihar देखा है और इसी की जो चर्चा है वो की जा रही है कि प्रदेश ने देखा है अब देश में देखेगा। हम चर्चा करते हैं कि जिस प्रकार से के चंद्रशेखर राव कल राजधानी Patna पहुंचे थे, उन्होंने बताया था कि किस प्रकार से हर घर जो है वो नल का जल पहुंचाया उन्होंने वहां और बिजली किस प्रकार से हर जगह तक पहुंचा दी है। तो Nitish Kumar की वही जो कहा जाए कि Nitish Kumar ने भी वही काम किया है।
अब देखिए दूसरे पोस्टर की ओर हम बढ़ रहे हैं, आश्वासन नहीं सुशासन, यानी कि कोई भी कुछ भी करेगा तो उसको आश्वासन नहीं बल्कि सुशासन का राज है। सुशासन यानी कि किसी प्रकार की कोई क्राइम हो या किसी प्रकार का कोई भी घटना हो तो nitish kumar उसको बर्दाश्त नहीं करते हैं और आश्वासन नहीं बल्कि सुशासन होगा। आश्वासन की हम जो बात कर रहे हैं, कहीं भी कुछ भी होता है तो उसको जो आश्वासन देने की बात कही जाती है, ये साफ तौर पर निशाना केंद्र सरकार के ऊपर है। केंद्र सरकार जिस प्रकार से आश्वासन देती है कि ये कार्रवाई की जाएगी या इस चीज़ को पूरा किया जाएगा, तो ये आश्वासन नहीं बल्कि सुशासन। यहाँ पर ये JDU कार्यालय है और JDU कार्यालय के आधिकारिक बैनर पर ये तमाम तरह की पोस्टर्स को लगाया गया है। यही वो कर्पूरी सभागार है और यही जनता दल यूनाइटेड का ये ऑफिस है जहां पर इस तरीके के पोस्टर्स लगाए गए हैं और तमाम जो पोस्टर्स हैं उसकी जानकारी हम आपको बता रहे हैं कि ये अब आगाज हो गया है एक तरीके से मुख्यमंत्री nitish kumar को मुख्यमंत्री प्रधानमंत्री के दावेदार के लिए ये साफ तौर पर ऐलान कर दिया गया है कि प्रधानमंत्री के चेहरे होंगे nitish kumar. ये पोस्टर दर्शाता है जो JDU में लगाया गया है, ये बतला रहा है कि आखिरकार nitish kumar ने जो काम किए हैं उसी को बदौलत जो है वो आगे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के ऊपर निशाना साधने की जो कवायद है वो शुरू कर दी गई है। मन की बात हो या जुमलेबाजी की बात हो, इन तमाम मुद्दों को लेकर प्रधानमंत्री को घेरा गया है इस पोस्टर के माध्यम से और nitish kumar प्रधानमंत्री बनने जा रहे हैं। इस जो प्रधानमंत्री के उम्मीदवार होंगे उसी को लेकर ये तमाम तरह की जो कहा जाए कि ये हमला एक तरफ से केंद्र सरकार के ऊपर है। केंद्र सरकार जिस प्रकार से जुमलेबाजी की हम बात करें या जो कहा जाए कि आश्वासन नहीं बल्कि सुशासन, या जो बैनर पोस्टर्स में लिखे गए हैं लाइन, इन तमाम तरह की जो बातें हैं वो एक तरफ से दर्शाता है कि प्रधानमंत्री विपक्ष के तरफ से उम्मीदवार जो हैं वो nitish kumar होंगे। और ये तमाम तैयारियां JDU के प्रदेश कार्यालय में राष्ट्रीय परिषद के राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक से ठीक पहले ये किया गया है। तो क्या जो भी अपडेट्स होंगे वो हम आप तक पहुंचाएंगे। कैमरामैन आकाश के साथ मैं रंजन सिंह, Patna.